आदर्निय प्रदान मंत्री जी, मैं अपूर्वा ठाकुर, बीए सेकंड यर की चात्रा दिली विश्विद्याले से, मेरे दिमाग में किसी भी प्रकार की कोई कन्फ्यूजन, आशंका या डिलमा नहीं है, और इसका पूर्ण श्रे जाता है आपको, आपने जिस प्रकार यू नमो आपको नियमित रूप से प्रयोग करती हूँ, और जब मैंने मैं भी चौकिदार इवेंट के लिए रेजिस्टर किया था, तो मैंने सपने में भी नहीं सोचा था कि आज आपके समक्ष खड़े होकर मुझे प्रश्न पूछने का अफसर मिलेगा, और इसके लिए, इस व्यवस्था के लिए मैं आपको धन्यवाद देना चाहती हूँ, कि आज एक आम नागरिक भी अपने प्रधान मंत्री से जोड़ा हुआ है, मुझे पूर्ण विश्वास है कि इस बार भी आप जीतेंगे, और और इस बार जब आप शपट लेंगे, तो मैं ये जानना चाहती हूँ, कि आपकी हम चौकिदारों से क्या अपिक्षा है, आप हम से क्या उमीद रखते हैं मैं आपका बहुत आभारी हूँ, कि आपने एक सामान ये नागरिक के दिल की बात को बोला है और आपने बड़ी विश्वास से कहा है, कि देश की जनता फिर से एक बार देश की सेवा करने का मोका हमें देने वाली है मुझे खुछी है कि हमारे देश के युवां दूर का देखते हैं हम राजनेता तो अभी एक तारीक को ग्यारा तारीक को पोलिंग होगा तब क्या होगा 21 तारीक को पोलिंग होगा तो क्या होगा उसी में दिल लगे पड़े हैं आप शपत का सोच रही हैं यह कंफिरेंस यह आत्म विश्वास इसकी अपनी एक ताकत होती है और इसलिए मैं आपका बहुत आभारी हो कि आपने इन सब के और से सामाने जनता से जो आपने सुना है बेटरों में जाते आते लोगों से बात कि उसके अधार पर आपने कहा है जब मैं शपत लूँगा वो शपत अकेला मोदी नहीं लेने वाला है एक सो तीस करोण हिंदुस्तानी लेने वाले है और सबसे बड़ा सपत होता है हम अधिकार और कर्तव्य को संतुलित करेंगे हम अपने अधिकारों के लिए जागरत होंगे ही होंगे लेकिन अपने कर्तव्य में कभी भी कोता ही नहीं बरतेंगे एक टीचर अपना कर्तव निभाता है तो विद्यार्थिकाव और देश का भविश्य बदल जाता है एक पुलिस वाला अपना कर्तव निभाता है तो सबस्याओं का सबाधान अपने आप होने लगता है अरुसर्थ में हमारे देश में पिछले पांच साल जो मुझे सफलता मिली है उसका मूर कारण जन भागीदारी है कोई कल्पना कर सकता है कि आज स्वच्छता ये आंदोलन मोधी का नहीं सबासो करोर देश सबासियों का बन गया और ये हब आप चौकेदार बने तबी हुआ है और ये बिना सपत लिए हुआ है अगर इस बाहरा आप सपत लेके करोगे तो पता नहीं परणाम कितना बड़ा आएगा हर व्यक्ति के अपने सपने होते हैं और होने भी चाहिए हर व्यक्ति के अपनी इच्छाएं होती है होनी भी चाहिए लेकिन हम ताय करें कि सबसे उपर देश आप देखिए सारी समस्याओं का समादान हम खुद ही अपना आप निकाल देंगे मैं फिर एक बार आपका भरी हूँ